टेस्टी, चटपटी, खट्टी संबर अगर मिल जाए तो साउथ इंडियन खाने का मज़ा कही गुना बाठ जाता है इसे आप बड़ा के सथ खाए, इटली के सथ खाए, सब चीज में एक परफेक्ट जाता है और इसे बनाना बहुत आसन है तो चलिए जट पर होटेल जैसा संबर की रेसिपी सेयर करते है तो सबसे पहले संबर बनाने के लिए मैं एक कूकर में टू टेविल स्पून वेजिटेबिल ओयल को गरम करने के लिए डाल दिये है आभी मैं उसमें डालूंगी गालिक, चौक किया हुआ गालिक और दो मीडियम साइज का पियांस को मैं ओमलेट कट कर ली हूँ इसे भी मैं डाल दूंगी डालके दोनों चीज़ को मैं फ्राइ करूंगी आभी कुछ सबजिया है जैसे कदू, गाजर, पीन्स, बैगन, डाम स्टीक इसे सारे चीज़ को मैं लंबा लंबा काट कर लिए है अभी मैं इसे भी डाल दूंगी डालके सारे चीज़ को मैं फ्राइ करूंगी आप देख सकते हैं साथी साथ मैं डालूंगी हल्दी पाउडर, स्वादानुसन नमक, सुगर डालूंगी, डालूंगी आधा टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, कालर के लिए मैं डालूंगी कस्मिरी रेज चिली पाउडर, अभी मैं सारे चीज को मिक्स कर ऑभी मैं इसमें डालूंगी 2 टी स्पून सांबर मसाला और दोड टाल इससे मैं आदा घंटा बेगा के राख दिये थे अभी मैं डाल को भी डाल दिये हैं अभी मैं सारे चीज को मिक्स कब लूंगी और इमली का पानी को दबानागी अब ही मैं इसमें पानी डालूंगी डालके मैं 2 हुशल तक इसे कूप करूंगी अब ही मैं एक तरका बनाऊंगी तो इसके लिए मैं एक तरका पैन लिए हैं आभी मैं इसमें डालोंगी 1 테بل स्पून ओएल तीन सुकी लाल मीच को तोड़के डालोंगी साथी साथ मैं आधा टी स्पून राय डालूंगी सरसो आभी मैं इसमें डालूंगी कडिया पत्ता आभी सारे चीज को मिक्स कर लूंगी इस टाइम मेरा गैस का फ्लेम लोग में रहेगा आभी मैं इसमें डालूंगी आधा टी स्पून हीन अब ही मैं इस्तारका को सामबर के उपर डालूँगी इदेखिए फ्रेंज मैं डाल दिये हैं अब ही मैं सारे चीज को मिक्स कर लूँगी रेसिपी अच्छे लगे तो मेरा रेसिपी को लाइक कीजिए अपने दोस्तों पोड़ी बारों के साथ सेयर कीजिए और मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इदेखिए इतना आसानी से मेरा बन गया है होटेल जाए से समबर आप इसे जरूर बनाएए बड़ा की रेसिपी अल्रेडी मेरा चैनल में है मैं डेस्किप्शन बॉक्स में डाल दूँगे अब चेक कर सकते हूँ थैंक्स पर वाचिंग